अब ये कोई एलामत रसी है कि आशनिक जम्मने पहले भी इस्तमाल किया था वो अंदर से फौरण रिलीफ दे देता है ये देशानी है में अंदर के लिए वो खतम है भुखाशानी की जो कहती है वो खतम है खांसी दुबाय यहां आजाती है ताफ्टी कुसाफ करती है एक बह अंदर से बाहर की तरह फर्कत हो तो ये मुझीब है अगर गले को अरामा उच्छाती पर उत्रत ये खतना की है इसलिए जो इसमें एक और चीज में देखी है वो ये कि पहले भी आने के कुछ येर के बाद नाक संच के हो जाता था जैसे नजलों के पहले कीके शुरूवत जो खारिश है ये जले में नहीं बलके नाक के उपर भी चरती है और इमीजीद आई थी ना एक जनी मासुष की आतमें और मासुष नहीं आई होगी तो मैं युँट दबाली होगी है माजर कोशिस करती है और मुस्तर के लगया नहीं कदा करती है कल भी यही हुआ था जब अधियास नहीं खाई नाक में हल्की सीविटेशन जैसे चीक आने लगी है और शाती बिल्कुल साफ कोई तद्रीश में है क्वारिश वही पौरानी वापस आ रही थी जहां इसका मतलब है कि वहीं रख कर कोई गवाज अगर मिले तो ठीक करनी चाहिए पासफोरस उसमें अ इसकी खराश जिससे खांसी पैदा होती हो जिसको बोलने से यह हसने से तक्वी पड़ जाए उसमें मुफीद बताई जाती है और मैं तज़बा कि यह है कि मुफीद है मगे शोर से यह जिल्की विमारी जाहर हो जाना हाई जुगारा यह अजीब बात है